उत्तर प्रदेश में दोबारा yogi adityanath ने अपनी जीत हासिल की है, उन्होंने सत्ता हासिल की है और शपथ लेने के साथ ही वो कई सारे रिकॉर्ड भी तोड़ने वाले हैं जो सीधे-सीधे विधानसभा से जुड़े हुए हैं। यानी कि योगी भारतीय जनता पार्टी के लिए काफ़ी लकी साबित हुए हैं। दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और आ, मेरे चैनल MBSpeaks पे मैं आप सभी का स्वागत करती हूं। तो मैं बात कर रही थी कि योगी भारतीय जनता पार्टी के लिए काफ़ी लकी साबित हुए हैं और उन्होंने अब आने वाले टाइम में काफ़ी सारे रिकॉर्ड तोड़ने हैं। विधानसभा के कई रिकॉर्ड टूटने वाले हैं उनकी शपथ लेने के बाद। सबसे अहम और पहला रिकॉर्ड योगी के ही नाम होगा जो लगातार दो बार सीएम बनने का है। इससे पहले यूपी में चंद्रभान गुप्ता और एनडी तिवारी लगातार दो बार सीएम बने थे, लेकिन वो अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर सके थे। 20 मई 1950 को उत्तर प्रदेश विधानसभा का गठन हुआ था। पुरानी बात बता रही हूँ आपको मैं, जो इतिहास में दर्ज है। और इकहत्तर सालों में प्रदेश को 21 मुख्यमंत्री मिले हैं, आप सब जानते हैं, जो नहीं जानते हैं उनको पता चल जाएगा। अब तक ऐसा किसी विधानसभा चुनाव में नहीं हो सका, यानी योगी भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहद लकी साबित हुए हैं। पांच साल का कार्यकाल पूरा करने वाले BJP के पहले मुख्यमंत्री हैं ये, और यूपी विधानसभा के इतिहास में लगातार दूसरी बार सीएम बनने वाले पहले कैंडिडेट हैं। BJP शासन में पहली बार ऐसा हुआ है जब पांच साल तक एक ही व्यक्ति सीएम बना रहा। 2007 में मुलायम सिंह के बाद बतौर सीएम चुनाव लड़ने वाले पहले उम्मीदवार हैं ये, और चौंतीस साल से चल रहे नोएडा फैक्टर को तोड़ करके उन्होंने जीत हासिल की है। ऐसे वो मुख्यमंत्री रहे हैं। योगी लगातार दूसरी बार जीत हासिल करने वाले पांचवें सीएम हैं। इससे पहले उन्नीस सौ सत्तानवे में संपूर्णानंद, उन्नीस सौ बासठ में चंद्रभानु गुप्ता, उन्नीस सौ चौहत्तर में हेमवती नंदन बहुगुणा और उन्नीस सौ पिचासी में एनडी तिवारी भी ऐसा कर चुके हैं। yogi adityanath पंद्रह साल में पहले मुख्यमंत्री होंगे जो विधायक के रूप में शपथ लेने, लेंगे।
उनसे पहले 2007 में मायावती और 2012 में अखिलेश यादव ने विधान परिषद सदस्य रहते हुए मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। गोरखपुर सदर सीट बीजेपी का गढ़ मानी जाती है। बीते 33 सालों से यहाँ भाजपा का कैंडिडेट ही जीतता आ रहा है। गोरखपुर सदर सीट पर फिलहाल चार लाख तिरपन हजार और छह सौ बासठ वोटर हैं। यहाँ जोगी के जो प्रतिद्वंदी हैं उनमें सुभावती शुक्ला, ख्वाजा शमसुद्दीन, ये बसपा से हैं। आ, मैं आपको बता दूं कि सुभावती शुक्ला जो है वो सपा से हैं, चंद्रशेखर आजाद भीम आर्मी से हैं और उन्नीस सौ उन्यासी में ये सीट भाजपा के शिव प्रताप शुक्ला ने जीती थी। तब से इस सीट पर भाजपा ही काबिज है। उत्तर प्रदेश में बीजेपी ने उन्नीस सौ सत्तानवे से 2002 तक पहली बार पांच साल तक शासन किया, लेकिन इन पांच सालों में तीन मुख्यमंत्री भी बदले गए। 21 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को जब भारत सरकार बनी तो भाजपा की सरकार बनी, क्षमा करें, 21 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को जब भाजपा की सरकार बनती है तो कल्याण सिंह मुख्यमंत्री बने और दो साल बाद सीएम का चेहरा बदल करके राम प्रकाश गुप्ता को ये कुर्सी दे दी गई। इस बदलाव के महज तीन सौ इक्यानवे दिन बाद राम प्रकाश गुप्ता को हटा करके राजनाथ सिंह को सीएम बना दिया गया। पार्टी लगातार सत्ता में आई तो सीएम भी बदल दिए गए। उत्तर प्रदेश की राजनीति का सबसे इंटरेस्टिंग जो पहलू है वो यही रहा कि अगर किसी पार्टी ने राज्य की सत्ता में वापसी की तो उसने पिछले सीएम को मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं दी। और 1950 से अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक कांग्रेस की सरकार रही। कुर्सी की कहानी गोविंद बल्लभ पंत के 26 जनवरी 1950 को मुख्यमंत्री बनने से शुरू होकर के 7 दिसंबर 1960 तक को चंद्रभानु गुप्ता के सीएम बनने तक पहुंचती है। इसी बीच पार्टी ने तीन सीएम बदल दिए, जिनमें संपूर्णानंद और सुचेता कृपलानी का नाम भी शामिल रहा। यानी कांग्रेस की सरकार तो पूरे पांच साल रही, लेकिन मुख्यमंत्री बदलते रहे। इसके बाद चंद्रभानु गुप्ता ने 26 फरवरी उन्नीस सौ उनसठ को फिर से मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाला और 1973 से 1974 तक कांग्रेस ने सरकार बनाई और जून 1980 में कांग्रेस दोबारा सत्ता में आती है और दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी तक काबिज रहती है। इन नौ सालों में कांग्रेस ने चार मुख्यमंत्री बदल डाले, जिनमें विश्वनाथ प्रताप सिंह, श्रीमती मिश्रा, एन डी तिवारी और वीर बहादुर सिंह के नाम शामिल हैं। तो दोस्तों, आने वाले दिन में हम देखेंगे कि yogi adityanath काफी सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाले हैं।
आपको ये कंटेंट कैसा लगा मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो आप मेरे चैनल को भी प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। फिलहाल इतना ही, फिर आपसे मिलती हूँ किसी नई खबर के साथ, किसी नई कहानी के साथ। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।